तो दोस्तों फाइनली Realme 7 Pro launch हो चुका है और आज मैं इसका कंपैरिजन करने वाला हूं Samsung Galaxy M31s के साथ में, और आपको बताने वाला हूं कि उन्नीस हज़ार रुपये अगर आपका बजट है तो इस बजट रेंज में आपके लिए यहाँ पर बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा होगा, साथ ही यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको किसमें बेटर देखने को मिलेगी और गेमिंग परफॉर्मेंस आपको किसमें अच्छी मिलने वाली है, और इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन है, तो ये भी मैं यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो में बने रहिए और साथ ही वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से। तो Realme 7 Pro में आपको 6.4 इंच का super AMOLED punch hole display देखने को मिलता है, जो कि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है। और साथ ही यहाँ पर आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है और 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिलता है, जिससे कि यहाँ पर आपका टच रिस्पॉन्स जो है वो काफ़ी फास्ट होने वाला है। और इसके अलावा इसमें आपको 600 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है दोस्तों, जो काफ़ी अच्छी बात है यहाँ पर, यानी कि आउटडोर में स्मार्टफोन को यूज़ करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और वहीं हम बात करें Samsung M31s की, तो इसमें आपको 6.5 इंच का super AMOLED punch hole display देखने को मिलता है, जो कि फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है। और इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोडक्शन मिल जाती है। इसी के साथ 420 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। तो दोस्तों हम बात करें डिस्प्ले परफॉर्मेंस की, तो दोनों में ही आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। तो यहाँ पर आपको कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। बाकी यहाँ पर टच सैम्पलिंग रेट जो है वो थोड़ा सा आपको यहाँ पर Realme 7 Pro में अच्छा मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पर 180 हर्ट्ज़ का आपको टच सैम्पलिंग रेट मिलता है। तो यहाँ पर टच रिस्पॉन्स जो है वो काफ़ी यहाँ पर अच्छा हो जाएगा आपका। बाकी क्वालिटी में आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। और साथ ही Realme 7 Pro में आपको ब्राइटनेस थोड़ी ज़्यादा मिल जाती है, यहाँ पर 600 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, तो ये काफ़ी अच्छी बात हो जाती है यहाँ पर। लेकिन ऐसा नहीं है कि सैमसंग का जो ब्राइटनेस लेवल है वो कम है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको पता है सैमसंग के डिस्प्लेस वैसे भी इतने ब्राइट होते हैं, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली यहाँ पर। बस हाँ, थोड़ा सा ब्राइट होगा Realme 7 Pro। अब बात करते हैं हम परफॉर्मेंस की। Realme 7 Pro में आपको Qualcomm Snapdragon 720G processor देखने को मिलता है, जो कि 8 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। और वहीं Samsung M31s में आपको सैमसंग का खुद का Exynos 9611 देखने को मिलता है, जो कि 10 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो स्नैपड्रैगन 720G में आपको ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी। और साथ ही अगर आप गेमिंग का शौक रखते हैं तो आप बेस्ट लेवल की यहाँ पर गेमिंग कर पाओगे। और इसके अलावा ये 8 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, तो यहाँ पर आपको हीटिंग इशू भी ना के बराबर देखने को मिलेगा। हालांकि फिलहाल मैं पबजी का एग्जाम्पल तो नहीं दे सकता, लेकिन आप सीओडी वगैरह जो है फ्री फायर आप काफ़ी अच्छे से यहाँ पर एंजॉय कर पाओगे। और वहीं बात करें एक्जिनोस 9611 की, तो ऐसा नहीं है ये बिल्कुल घटिया प्रोसेसर है, तो ऐसा नहीं है, यहाँ पर भी आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा गेमिंग वगैरह करना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर कर पाओगे। तो डे टू डे लाइफ में आपको यहाँ पर भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। लेकिन अगर आप गेमिंग केवल करना चाहते हो, काफ़ी अच्छी खासी गेमिंग करना यहाँ पर चाहते हो, तब आपको मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, तब आपके लिए जो है 720G आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो परफॉर्मेंस को लेकर अब भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हो। साथ ही वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए अब बात करते हैं हम कैमरे की। तो Realme 7 Pro में आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का सोनी IMX682 sensor देखने को मिलता है। वहीं सेकेंडरी कैमरा जो है वो है 8 मेगापिक्सल का, जो कि अल्ट्रा वाइड है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो कैमरा दिया गया है। और साथ ही यहाँ पर आपको UIS का सपोर्ट मिल जाता है। और वहीं सैमसंग M31s में आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें सेम आपको प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का सोनी IMX682 sensor देखने को मिलता है। सेकेंडरी कैमरा 12 मेगापिक्सल का है, जो कि अल्ट्रा वाइड है, 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया है। तो रियर कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो वो जो है दोनों में ही हमें सेम देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर प्राइमरी कैमरा है वो दोनों में ही हमें 64 मेगापिक्सल का सोनी का ही सेंसर दोनों में ही देखने को मिल जाता है। लेकिन वहीं हम बात करें अल्ट्रा वाइड, डेप्थ और माइक्रो शॉट्स की, तो वो जो है आपको सैमसंग M31s में ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको डेप्थ कैमरा 5 मेगापिक्सल का मिलता है, मैक्रो आपको 5 मेगापिक्सल का मिलता है, अल्ट्रा वाइड जो है वो 12 मेगापिक्सल का मिलता है। बाकी हम बात करें सेल्फी कैमरे की, Realme 7 Pro में आपको 32 मेगापिक्सल का पंच होल फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। और वहीं सैमसंग M31s में भी आपको 32 मेगापिक्सल का पंच होल फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। तो दोस्तों ओवरऑल कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो सैमसंग M31s में आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिलने वाली है। और लेकिन वहीं हम इमेज स्टेबलाइजेशन की बात करें तो वो आपको Realme 7 Pro में देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको UIS का सपोर्ट मिल जाता है और सैमसंग M31s में आपको EIS का सपोर्ट मिलता है। अब बात करते हैं हम बैटरी की। Realme 7 Pro में आपको 4500 mAh की बैटरी दी गई है और साथ में यहाँ पर आपको पैंसठ वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। और वहीं रियलमी का कहना है यहाँ पर कि आपको 12 मिनट में केवल 50% फ़ोन आपका चार्ज हो जाएगा और वहीं केवल 34 मिनट्स में 100% चार्ज हो जाएगा, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है। इसके लिए रियलमी को एक प्लस पॉइंट मिल जाता है। और वहीं सैमसंग M31s में आपको 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है और साथ में आपको 25 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। दोस्तों ये मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ, यहाँ पर आप मुझे बताइए कि आपको कौन सा पेयर यहाँ पर ज़्यादा सही लगा, forty five hundred M H battery plus sixty five watt की चार्जिंग या फिर सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी प्लस ट्वेंटी फाइव वाट की चार्जिंग। तो कमेंट जरूर करिएगा, मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ। अब बात करते हैं हम सिक्योरिटी फीचर की। तो Realme 7 Pro में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी फास्ट है और साथ ही यहाँ पर आपको फेस अनलॉक मिल जाता है। और वहीं सैमसंग M31s में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है, साथ ही यहाँ पर भी आपको फेस अनलॉक मिल जाता है। अब बात करते हैं OS की। तो Realme 7 Pro में आपको Android 10 based Realme UI देखने को मिलती है और वहीं Samsung M31s में Android 10 based One UI देखने को मिल जाती है। तो अब बात करते हैं कनेक्टिविटी फीचर की। तो दोस्तों ये वाला पॉइंट मैंने न्यू ऐड किया है यहाँ पर, तो अब से आपको कनेक्टिविटी फीचर भी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। तो Realme 7 Pro में आपको डुअल बैंड वाईफाई मिल जाता है, साथ ही यहाँ पर आपको नाविक का सपोर्ट मिलता है और इसके अलावा यहाँ पर ब्लूटूथ 5.0 मिल जाता है, साथ ही इसमें 3.5 mm जैक भी दिया गया है। और वहीं Samsung M31s में आपको ब्लूटूथ 5.0 मिल जाता है, डुअल बैंड वाईफाई इसमें भी आपको मिल जाता है, साथ ही इसमें भी आपको 3.5 mm जैक देखने को मिलता है। और वहीं हम बात करें ऑडियो की, तो Realme 7 Pro में आपको डुअल स्पीकर यानी स्टीरियो स्पीकर आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि डॉल्बी एटमॉस के साथ आते हैं। तो यानी ऑडियो क्वालिटी आपको काफ़ी बेहतरीन मिलने वाली है Realme 7 Pro में। और वही M31s में आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलता है। तो अब हम बात करते हैं प्राइस की। तो Realme 7 Pro की जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और इस प्राइस में आपको सिक्स जी बी रैम और sixty four G B storage provide की जाती है। वहीं इसकी पहली सेल चौदह सितंबर से स्टार्ट हो रही है, आप इसको फ्लिपकार्ट से और रियलमी डॉट कॉम से ले सकते हो। और वहीं Samsung M31s की जो स्टार्टिंग प्राइस है ये है उन्नीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये और इस प्राइस में आपको सिक्स जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज प्रोवाइड की जाती है। बाकी सभी वेरिएंट्स की डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो यानी सैमसंग का M31s जो है वो पाँच सौ रुपये हमें सस्ता मिलता है और साथ ही हमें जो इसका स्टोरेज है वो भी हमें डबल देखने को मिलता है। यानी कि आपको Realme 7 Pro में आपको मिलती है सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज और यहाँ पर आपको कम प्राइस में one twenty eight G B storage मिलती है। तो देखा जाए सैमसंग M31s के लिए प्लस पॉइंट है। दोस्तों मेरे ख्याल से आप लोग यहाँ पर समझ गए होंगे कि आपको यहाँ पर दोनों में से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, कौन सा फ़ोन आपके लिए बेटर रहेगा यहाँ पर। तो चलिए अब बात करते हैं अपने ओपिनियन की। तो अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करूँ यहाँ पर, तो सबसे पहले हम प्राइस की तरफ देखते हैं। तो यहाँ पर हमें जो Realme 7 Pro का मॉडल है यहाँ पर स्टार्टिंग प्राइस इसकी जो है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है और इस प्राइस में हमें सिक्स जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी storage दी जाती है। और वही M31s में जो है इसकी जो प्राइस उन्नीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये है, यानी कि पाँच सौ रुपये सस्ता भी पड़ता है और स्टोरेज भी यहाँ पर डबल मिलती है। तो ये एक यहाँ पर अच्छी बात है। तो वहीं अब हम परफॉर्मेंस की बात करें तो वो जो है Realme 7 Pro में ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी। और वहीं इसमें हमें पैंसठ वाट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, तो ये यहाँ पर एक काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। और साथ ही यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है जो कि काफ़ी फास्ट है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं। और वही हम बात करें M31s की, तो यहाँ पर हमें सबसे अच्छा कैमरा मिल जाता है यहाँ पर। हालांकि 64 मेगापिक्सल का दोनों में ही हमें एक प्राइमरी कैमरा देखने को मिल जाता है, लेकिन वहीं हम अगर डेप्थ, अल्ट्रा वाइड और माइक्रो शॉट की बात करें तो वो हमें जो है सैमसंग M31s में ज़्यादा बेटर देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर अल्ट्रा वाइड जो है वो 12 मेगापिक्सल का है, 5 मेगापिक्सल का डेप्थ है, 5 मेगापिक्सल का माइक्रो है, जबकि हमें 7 Pro में 8 मेगापिक्सल का ही अल्ट्रा वाइड मिलता है और 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट मिलता है, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो मिलता है। तो ये Realme 7 Pro का माइनस पॉइंट है। तो अगर आप कोई कैमरा फ़ोन देख रहे हो सैमसंग का अंडर 20,000, तो आपके लिए M31s यहाँ पर बेटर रहेगा। और बाकी यहाँ पर आपको बड़ी बैटरी मिल जाती है, हालांकि फास्ट चार्जिंग आपको 25 वाट की मिलती है। और साथ ही यहाँ पर आपके 500 रुपये भी बच जाते हैं और स्टोरेज भी आपको यहाँ पर डबल देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर ये कहना तो मुश्किल होगा कि यहाँ पर कौन फ़ोन यहाँ पर विनर निकल के आता है, तो किसी एक को डिसाइड करना तो काफ़ी मुश्किल है। लेकिन यहाँ पर मैं इतना ज़रूर क्लियर कर देता हूँ कि तो अगर आप यहाँ पर सैमसंग फ़ैन हैं और बीस हज़ार रुपये के अंदर कोई स्मार्टफोन आप देख रहे हो जिसमें आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाए, बड़ी बैटरी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाए, साथ में फास्ट चार्जिंग चाहिए आपको, और इसके अलावा अगर आप एक बेस्ट कैमरा फ़ोन देख रहे हो इस प्राइस रेंज में, तब आप यहाँ पर M31s को ले सकते हो। और लेकिन वहीं अगर आपको यहाँ पर गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए, आपको केवल गेमिंग ही करनी है, तब यहाँ पर मैं आपको Samsung M31s recommend नहीं करूँगा। फिर आप यहाँ पर Realme 7 Pro के साथ जा सकते हो। लेकिन रुकिए, अब मैं यहाँ पर आपको एक तीसरा ऑप्शन और बता रहा हूँ यहाँ पर, जिससे कि आपके काफ़ी पैसे भी यहाँ पर बच जाएंगे। तो देखिए, अगर आपको यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट नहीं चाहिए, साथ ही आपको पैंसठ वाट की फास्ट चार्जिंग नहीं चाहिए, आप थर्टी वाट की फास्ट चार्जिंग ले सकते हो, तब यहाँ पर आपके लिए एक सबसे बेस्ट जो ऑप्शन रहेगा, सबसे बेस्ट चॉइस बोले हम अगर, तो वो Realme 7 रहेगा। यहाँ पर इसकी जो प्राइस है वो है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, यानी कि पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में मात्र आपको सिक्स जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट मिल जाता है। और वहीं इसमें मीडियाटेक का latest processor MediaTek Helio G ninety five आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि गेमिंग प्रोसेसर है। यहाँ पर आप काफ़ी अच्छे लेवल की गेमिंग भी यहाँ पर कर पाओगे। साथ ही इसका आपको कंपैरिजन यहाँ पर देखने को मिलने वाला है बहुत ही जल्द इस चैनल पर, तो अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों ये थे मेरे ओपिनियन, उम्मीद करता हूँ दोस्तों काफ़ी पसंद आए होंगे आपको मेरे ओपिनियन। अगर दोस्तों पसंद आए हैं तो एक लाइक तो बनता है, साथ ही वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो यहाँ पर मिलती रहेंगी। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में और किसी नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, Jai Hind.